Magadh Gyan Kendra।
नमस्कार दोस्तों, Magadh Gyan Kendra में आपका स्वागत है। ये वीडियो यदि FaceBook पेज पे देख रहे हैं तो FaceBook पेज को लाइक करना ना भूलें और यदि यूट्यूब Channel पे देख रहे हैं तो यूट्यूब Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें, अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। तो हम ट्रांसलेशन सीरीज लेकर के आए हैं जिसमें बड़े आराम से आप देखिएगा कोऑर्डिनेटिंग Conjunction के ऊपर से शुरू करेंगे, फिर सबऑर्डिनेटिंग पे धीरे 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 सारे पे जाएंगे। तसल्ली से सीखना है, टेंस ध्यान में रखना है। टेंस की वीडियो हम बना चुके हैं, यदि आप टेंस नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है टेंस के सारे वीडियो का, और उसको जरूर जा करके देखें। टेंस बहुत जरूरी है। टेंस हो गया, फिर Conjunction. तो कैसे? राम और श्याम खेल रहे हैं, तो यहां और का प्रयोग किया गया है, तो और का क्या हम बताए थे? एंड। तो ये सिंपल है, राम एंड श्याम। क्या लिखेंगे हम इसका? राम एंड श्याम। अब ध्यान देने वाली बात है कि जब दो व्यक्ति है तो हमेशा प्लूरल होगा, जब सब्जेक्ट दो हो तो हमेशा प्लूरल होगा। तो राम और श्याम के लिए क्या आ जाएगा? आर। क्या कर रहे हैं? खेल रहे हैं, तो are playing. Ram and Shyam are playing. अब आगे देखेंगे, राम और श्याम दोनों खेल रहे हैं। अब देखिए यहां पर आ गया दोनों, तो और दोनों या दोनों और, Both And का प्रयोग। तो क्या हो जाएगा यहां पर? सिर्फ आ जाएगा both Ram and Shyam are playing. Ram and Shyam are playing, both Ram and Shyam are playing. कैसे? तो इसमें सिर्फ और था, ध्यान देने वाली बात है, सिर्फ इसमें और था तो हम Conjunction लगा दिए एंड। इसमें क्या हो गया? और के साथ साथ दोनों भी है, इसीलिए हम यहां Conjunction क्या दे दिए? Both And. अगला देखेंगे, मेंढक या एक मेंढक जमीन पर और पानी दोनों में रह सकता है। जमीन पर और पानी में दोनों जगह रह सकता है। देखिए टेक्निकली, अ, हिंदी और इंग्लिश में ग्रामर बहुत मैटर करता है। तो देखिए, जमीन पर के लिए हम ऑन लैंड देंगे और पानी में के लिए इन वाटर देंगे। तो ये बड़ा कोऑर्डिनेटिंग Conjunction का एक रूल है कि कोऑर्डिनेटिंग Conjunction दो इक्वल रैंक के शब्दों को जोड़ता है। तो यहाँ दोनों जगह पर प्रीपोजिशन आएगा। कैसे, ध्यान देना है। पहले एक मेंढक रह सकता है, एक मेंढक रह सकता है, इसका बनाएंगे तो ए फ्रॉग सकता है का can, a frog can live, a frog can live both जमीन पर, तो जमीन पर के लिए ऑन लैंड, और बोथ के साथ क्या चलता है, एंड, और वाटर के लिए आ जाएगा इन वाटर। तो यहां देखेंगे इन, यहां देखेंगे ऑन, ये Conjunction यहां हो गया बोथ, यहां हो गया एंड। तो a frog can live both on land and in water. अब आगे देखेंगे उसी तरह से, एक मेंढक जमीन पर ही नहीं, ही नहीं बल्कि भी, Conjunction क्या आ गया, ही नहीं बल्कि भी, यानी not only but also. तो एक मेंढक रह सकता है, तो वही करेंगे, ए फ्रॉग कैन लीव। कैसे, ए फ्रॉग कैन लीव, ये बना दिए। और यहां पर है not only but also, तो not only on land, not only on land but also in water, but also in water. अब ये देखिए not only but also, इसके बाद ये प्रीपोजिशन आ गया, इसके बाद ये प्रीपोजिशन आ गया, इसी तरीके से Both के बाद ऑन प्रीपोजिशन आ गया, एंड के बाद इन प्रीपोजिशन आ गया। तो कोऑर्डिनेटिंग Conjunction कहता है क्या कि इसके बाद समान रैंक के शब्द रहेंगे। अगला देखेंगे, वह बूढ़ा ही नहीं बल्कि कमजोर भी है, तो ही इज, वह है, not only old but also, but also weak. अब ध्यान देना है, वीक और ओल्ड ये क्या है, एडजेक्टिव। ये क्या है जी, एडजेक्टिव। और यहां not only और बट ऑल्सो ये क्या है, कोऑर्डिनेटिंग Conjunction. तो कोऑर्डिनेटिंग Conjunction हमेशा दो समान रैंक के शब्दों को जोड़ता है। यानी कोऑर्डिनेटिंग Conjunction में कौन आते हैं वो सारे आप देख लीजिएगा कोऑर्डिनेटिंग Conjunction वाले।
उसका भी लिंक दिया हुआ है, कितने प्रकार के Conjunction होते हैं वो दिया हुआ है। तो कोऑर्डिनेटिंग Conjunction में चार प्रकार के होते हैं, एडवर्सेटिव, कपुलेटिव, इलेटिव और अल्टरनेटिव। तो कहता क्या है कि कोऑर्डिनेटिंग Conjunction हमेशा दो समान शब्दों को या दो समान रैंक के वाक्यों को या शब्दों को जोड़ता है। तो देखिए, not only के बाद एडजेक्टिव आया तो बट ऑल्सो के बाद भी एडजेक्टिव आ गया। Not only के बाद ऑन प्रीपोजिशन आया तो बट ऑल्सो के बाद इन प्रीपोजिशन आ गया। तो ये या तो दो प्रीपोजिशन को जोड़ेगा, दो एडजेक्टिव को जोड़ेगा, दो नाउन को जोड़ेगा। जैसे राम एंड श्याम, देखिए राम नाउन है, श्याम नाउन है, नाउन यहाँ बोध के बाद राम नाउन है, श्याम नाउन है। तो कहता है कि कोऑर्डिनेटिंग Conjunction हमेशा दो समान शब्दों को जोड़ता है। समान शब्द का मतलब प्रोनाउन होगा, नाउन होगा, एडजेक्टिव होगा, तो दोनों एडजेक्टिव होगा। हाँ, नाउन और प्रोनाउन में क्या कहता है ना कि नाउन और प्रोनाउन इक्वल रैंक हो गया कि या तो नाउन है प्रोनाउन है, तो, तो एक नाउन भी रह सकता है, एक प्रोनाउन भी रह सकता है। तो ध्यान देने वाली बात, ये सारे आप फिर से एक बार, राम और श्याम खेल रहे हैं, Ram and Shyam are playing, Ram और श्याम दोनों खेल रहे हैं, both Ram and Shyam are playing. मेंढक जमीन पर और पानी दोनों में रह सकता है, a frog can live both on land and in water. एक मेंढक जमीन पर ही नहीं बल्कि पानी में भी रह सकता है। A frog can live not only on land but also in water. वह बूढ़ा ही नहीं बल्कि कमजोर भी है। He is not only old but also weak. तो हमारे Channel के साथ बने रहें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
Cause you won't look after my wounds. I suppose you will never regret it. I should throw myself off from the roof. Cause you fucking love it.